नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे signed number और signed arithmetic के बारे में। देखेंगे कि हम कैसे किसी नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं हमारी binary सिस्टम में, साथ ही साथ उनके कुछ arithmetic ऑपरेशंस करके देखेंगे। तो बात करें किसी भी binary number को उसकी साइन के साथ रिप्रेजेंट करने की, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि उसके एमएसबी को यूज करते हैं उसकी साइन को रिप्रेजेंट करने के लिए। यानी कि जैसे कि मान लीजिए अगर हमारा कोई नंबर है तो हम क्या करेंगे कि उस नंबर को पहले binary फॉर्मेट में लिखेंगे और उसके साथ एक एमएसबी अलग से ऐड करेंगे जो क्या होगा जीरो या फिर वन, और वो जीरो या फिर वन बताएगा हमें कि हमारे नंबर की साइन क्या है। अगर हमारा जो एमएसबी है वो वन है तो उसका मतलब क्या है कि नंबर नेगेटिव है, ये जो पूरा नंबर है वो नेगेटिव है। और अगर हमारा एमएसबी जीरो है यानी कि नंबर पॉजिटिव है। और ये जो नंबर हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो हमने हमारे पॉजिटिव नंबर्स का रिप्रेजेंटेशन देखा है हमारी पिछली वीडियो में, और नेगेटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें ones complement and twos complement की जरूरत पड़ती है। तो चलिए देखते हैं कि हमारे ones complement and twos complement क्या होते हैं। तो हमारे किसी भी binary number का वंस कॉम्प्लीमेंट और टूस कॉम्प्लीमेंट कैसे फाइंड करते हैं, इसके लिए हमने यहाँ एक एग्जांपल लिया है। एग्जांपल में क्या किया है कि वन वन जीरो वन एक नंबर लिया है जिसका हम वंस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना चाहते हैं और उसी का हम टूस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना चाहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वंस कॉम्प्लीमेंट के बारे में। तो वंस कॉम्प्लीमेंट हम कैसे फाइंड करते हैं, जैसे हम यहाँ पे चार डिजिट का हमारा नंबर है तो उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे हमारे फोर टाइम्स वन से। वैसे ही अगर पांच डिजिट का नंबर होता तो हम उसको फाइव टाइम्स वन से सब्ट्रैक्ट करते और सब्ट्रैक्ट करने पे जो रिजल्ट आएगा वो होगा हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट। तो जैसे आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो नंबर था उसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकल के आया है जीरो जीरो वन जीरो। और अगर ध्यान से देखें तो ये क्या है, इसका डायरेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो रहा है। जैसे यहाँ वन था तो इसके नीचे जीरो आ रहा है, जैसे यहाँ वन था तो उसके नीचे भी जीरो आ रहा है, यहाँ पे जीरो था तो वन आ रहा है और यहाँ पे वन था तो जीरो आ रहा है। यानी कि किसी भी नंबर का अगर हमें वंस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे कि डायरेक्ट उसका कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट। और अब देखते हैं हमारे टूस कॉम्प्लीमेंट के बारे में। तो टूस कॉम्प्लीमेंट हम कैसे फाइंड करते हैं कि जैसे यहाँ फोर डिजिट का नंबर है तो हम क्या करेंगे, उसके ऊपर जीरो लिख देंगे सारे और एक एक्स्ट्रा यहाँ पे वन लिखेंगे। यानी कि जैसे अगर यहाँ फाइव डिजिट का नंबर होता तो हम क्या करते हैं कि उनके ऊपर पांच ऐसे जीरो लिखते और एक्स्ट्रा यहाँ पे एक वन लिखते और इसमें से हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, यहाँ पे जीरो में से वन नहीं निकल सकता, इसलिए हम क्या करेंगे, बोरो करेंगे।
One minus zero one zero zero. तो अगर हम ध्यान से देखें तो हमारा रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो जीरो वन वन। तो हम इस रिजल्ट को इसके साथ कंपेयर करें तो हम देख सकते हैं कि वंस कॉम्प्लीमेंट में अगर मैं वन को ऐड कर दूं तो मेरा क्या बनेगा, जीरो जीरो वन वन। यानी कि किसी भी नंबर का अगर मुझे टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो मैं क्या कर सकता हूं, वंस कॉम्प्लीमेंट निकाल के उसमें अगर मैं वन को ऐड कर दूं तो आएगा मेरा टूस कॉम्प्लीमेंट। यानी कि हमें अगर किसी भी नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो उसके पहले सबसे पहले मैं क्या करूंगा, वंस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए उस नंबर का डायरेक्ट कॉम्प्लीमेंट कर दूंगा, उसके बाद उसमें वन ऐड करूंगा तो मिल जाएगा मुझे मेरा टूस कॉम्प्लीमेंट। और टूस कॉम्प्लीमेंट को हम यूज करते हैं हमारे किसी भी नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे किसी नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं binary में। तो अगर हमें कोई एक नेगेटिव नंबर रिप्रेजेंट करना है हमारे binary सिस्टम में तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉजिटिव नंबर होगा पहले वो रिप्रेजेंट करेंगे binary में, फिर उसका टूस कॉम्प्लीमेंट लेंगे और उसके साथ एक साइन बिट ऐड करेंगे, यानी एक साइन एमएसबी ऐड करेंगे जो हमें बताएगा कि वो नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो जैसे मान लीजिए कि मैं हमारा माइनस थ्री लिखना चाहता हूँ binary में, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा कि सबसे पहले मैं जो हमारा प्लस थ्री है यानी कि जो नॉर्मल थ्री है उसको रिप्रेजेंट करूंगा binary में, जो क्या होता है वन वन। तो ये है हमारा थ्री binary में। अब क्या करूंगा, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट लूंगा और हमने देखा कि टूस कॉम्प्लीमेंट के लिए हम क्या करते हैं, पहले वंस कॉम्प्लीमेंट लेते हैं फिर उसमें प्लस वन कर देते हैं। तो इसका वंस कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा, जीरो जीरो, क्योंकि इसका डायरेक्ट कॉम्प्लीमेंट ही हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट है। तो ये है हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट। और अगर हमें टूस कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो हम क्या करेंगे, प्लस वन कर देंगे तो हमें मिलेगा हमारा टूस कॉम्प्लीमेंट। और ये है हमारा टूस कॉम्प्लीमेंट। और अब हमें पता कैसे चलेगा कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे एक बिट ऐड करेंगे अलग से, साइन बिट, जो हमें बताएगा कि हमारा नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो यहाँ पे हमने जैसे हमारे वीडियो के स्टार्टिंग में देखा कि साइन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा एमएसबी यूज करते हैं, और यहाँ पे एमएसबी वन है यानी कि हमारा नंबर कैसा है, नेगेटिव है। तो हमारे माइनस थ्री का रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा binary में, वन जीरो वन, जहां पे ये एमएसबी क्या रिप्रेजेंट करेगा, इस नंबर की साइन रिप्रेजेंट करेगा। अब बात करते हैं अगर हमें कोई भी नंबर पहले से ऐसे नेगेटिव गिवन है binary में, यानी कि जिसका एमएसबी वन है और बोला गया है कि ये एक signed number है यानी कि ये एक नेगेटिव नंबर है क्योंकि इसका एमएसबी वन है, तो हम कैसे उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं हमारे decimal number में। तो चलिए देखते हैं कि हमारा जो अगर पहले से binary number गिवन है तो उसको हम कैसे इंटरप्रेट करेंगे हमारे डेसिमल में अगर वो नेगेटिव हुआ।
तो यहाँ हमने दो signed number लिए है, एक है हमारा नेगेटिव और एक है हमारा पॉजिटिव। जैसे कि हम देख सकते हैं कि हमारा जो ये फर्स्ट नंबर है उसकी साइन क्या है, नेगेटिव है, क्योंकि उसका एमएसबी क्या है, वन है, और यहाँ पे हमारी साइन क्या है, पॉजिटिव। अब बात करते हैं अगर हमें किसी पॉजिटिव नंबर को इंटरप्रेट करना है हमारे binary से डेसिमल में, तो वो हमने लास्ट हमारी वीडियो में देखा कि हम कैसे कर सकते हैं। तो हम इसका डायरेक्ट हमारा इंटरप्रेट कर सकते हैं नंबर। जैसे कि ये क्या है, हमारा सेवन नंबर है, पॉजिटिव सेवन। और वैसे ही हम इसको आइडेंटिफाई करना चाहे हमारे डेसिमल में, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये साइन बिट के अलावा जो बाकी पूरा नंबर है उसका हम 2's complement लेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे और इसका वंस कॉम्प्लीमेंट डायरेक्ट क्या निकल के आएगा, one zero zero one zero, और ये आ गया हमारा वंस कॉम्प्लीमेंट। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा हमारा one zero zero one one. और अगर हम ध्यान से देखें तो ये नंबर क्या बनता है हमारा, ये डेसिमल में बनता है हमारा 19, ये 19 है और इसके साथ हमारी साइन क्या है, माइनस, यानी कि ये हमारा जो पूरा नंबर है, हमारा ये जो पूरा नंबर है वो क्या है, माइनस नाइनटीन बन के आता है हमारे डेसिमल में। तो यानी अगर हमें किसी भी नेगेटिव नंबर का, किसी भी negative binary number को अगर रिप्रेजेंट करना है हमारे डेसिमल में, तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि उसका जो साइन बिट है, यानी कि जो एमएसबी है, उसके अलावा बाकी सारे जो डिजिट्स हैं उसका हम क्या करेंगे, 2's complement निकालेंगे। और 2's complement निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि उसके साथ उसकी साइन जोड़ देंगे जो है हमारा नेगेटिव साइन। तो ऐसे हम करते हैं हमारे किसी negative binary number को इंटरप्रेट डेसिमल में। चलिए अब देखते हैं कि हमारे जो signed arithmetic होते हैं कि हम कैसे दो signed number का ऑपरेशन करते हैं, वो कैसे होता है। तो हमारा signed arithmetic हमारे अनसाइंड arithmetic से ज्यादा कुछ अलग नहीं है, बस बात इतनी सी है कि हम जब भी कोई signed arithmetic ऑपरेशन करते हैं तो नॉर्मल हमारा arithmetic ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं और लास्ट में जो हमारा रिजल्ट आता है उसकी एमएसबी के थ्रू हम डिटेक्ट करते हैं कि हमारा नंबर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव। और अगर हमारा नंबर नेगेटिव है तो उसको हम आइडेंटिफाई करने के लिए क्या करते हैं, उसका 2's complement लेते हैं। तो चलिए एक एग्जाम्पल की मदद से हम कोई signed arithmetic ऑपरेशन करके देखते हैं। यहाँ हमने क्या किया है कि माइनस थ्री लिया है और उसमें से हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं प्लस टू को। तो चलिए देखते हैं कि फाइनल रिजल्ट क्या आता है। तो हमारा फाइनल रिजल्ट ये आ रहा है और इस ये अगर हम देखें तो हमारे एमएसबी क्या है, वन है, यानी कि हमें नेगेटिव नंबर मिला है हमारे आउटपुट में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसका 2's complement लेंगे और 2's complement हम कैसे लेते हैं कि एमएसबी के अलावा बाकी की सारी डिजिट्स का हम वंस कॉम्प्लीमेंट ले रहे हैं और वो क्या आएगा, और इसमें हम क्या करेंगे, प्लस वन कर देंगे तो आएगा हमारा 2's complement जो आ रहा है वन ज़ीरो वन, और ये होता है हमारे डेसिमल में फाइव के बराबर, और ये फाइव है, यानी कि ये हमारा जो आउटपुट है वो क्या आना चाहिए, माइनस का फाइव। और अगर हम देखें तो माइनस थ्री में से अगर हम माइनस माइनस थ्री में अगर हम सब्ट्रैक्ट करें टू को तो आना चाहिए हमारा माइनस फाइव। तो हम हमारा signed arithmetic operation normal arithmetic operation के तरह ही करते हैं, बस बात इतनी सी है कि उसका जो एमएसबी होगा उसको हम लेंगे हमारे साइन को आइडेंटिफाई करने के लिए कि हमारे नंबर का साइन क्या है, और उसके हिसाब से अगर नंबर हमारा नेगेटिव है फाइनल आउटपुट में तो हम क्या करेंगे कि उसका 2's complement निकाल के चेक करेंगे कि हमारा आंसर क्या है। और अगर हमारा नंबर पॉजिटिव है आउटपुट में तो हम डायरेक्टली उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारा नंबर क्या है। तो चलिए एक पॉजिटिव नंबर के लिए, हमारे पॉजिटिव आउटपुट के लिए एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। तो इस एग्जाम्पल में हम क्या कर रहे हैं कि माइनस थ्री में से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं माइनस फाइव को। तो चलिए देखते हैं कि आउटपुट क्या होगा हमारा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा एमएसबी क्या है, जीरो है, यानी कि हमारे नंबर की साइन क्या होगी, पॉजिटिव होगी। और पॉजिटिव अगर ये नंबर है तो ये हमारे पॉजिटिव को हम डायरेक्टली इंटरप्रेट कर सकते हैं कि ये क्या है, हमारा टू है, यानी कि हमारा प्लस टू आंसर आ रहा है लास्ट में। और माइनस थ्री में से अगर माइनस फाइव को सब्ट्रैक्ट करें तो प्लस टू आएगा, ये सिंपल सी बात है। तो ऐसे हम करते हैं हमारा signed arithmetic ऑपरेशन, जिसमें हम नॉर्मल arithmetic ऑपरेशन करते हैं और हमारे एमएसबी की मदद से डिटेक्ट करते हैं कि हमारा जो नंबर है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। और उसके बाद अगर नेगेटिव नंबर है तो हम क्या करेंगे, उसका 2's complement लेंगे हमारे आंसर को आइडेंटिफाई करने के लिए, वरना अगर पॉजिटिव नंबर है तो हम डायरेक्टली उसको डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये है हमारा signed arithmetic ऑपरेशन। और आज की ये वीडियो यहीं खत्म करते हैं, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे हमारे फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स के बारे में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।